गुड मॉर्निंग बच्चों। तो आज जो है MCQ है Pharmacognosy का Part 1। ओके, तो इसमें भी हम लोग वही स्ट्रेटजी अपनाएंगे। पहले आसान क्वेश्चन रहेंगे Part 1 में, Part 2 में उससे टफ, पार्ट, Part 3 में उससे ज़्यादा टफ क्वेश्चंस करते चले जाएंगे, ताकि हर तरह का जितने भी पैटर्न बन सकते हैं मैक्सिमम, ठीक, तो हर पैटर्न पे हम लोग क्वेश्चन बनाएंगे और हर पैटर्न पे सॉल्व करेंगे। एक बार सारे के सारे सारा सब्जेक्ट अगर हमने ख़त्म कर दिया, उसके बाद फिर इन्हीं सबके ऑनलाइन टेस्ट स्टार्ट करेंगे। ओके, मतलब एग्ज़ाम के पहले फुल प्रूफ तैयारी आपकी हो जाए, कहीं से भी कोई प्रॉब्लम ना आने पाए। जिस तरह से, क्योंकि क्या है अपने पास, देखो फर्स्ट सेकेंड ईयर वालों के साथ क्या था, प्रीवियस कोई एक्सपीरियंस नहीं था कि MCQ किस तरह से आएंगे, लेकिन फर्स्ट ईयर के साथ ये अपॉर्चुनिटी रहेगी कि हमको आइडिया है क्वेश्चन किस तरह से आएंगे, एग्ज़ाम किस तरह परफॉर्म करना है, किस पैटर्न पे क्वेश्चन बन रहे हैं, कितना फ्लैक्चुएशन है। जैसे हम लोग देखते हैं ना, हर क्लिक पे जो है ऑप्शन चेंज हो जाते हैं, सीरियल नंबर चेंज हो जाता है, नेटवर्क की वजह से बहुत सारे बच्चे एग्ज़ाम नहीं दे पाते हैं, यूएफएम लग जा रहा है बहुत बच्चों का, फ्लैग वार्निंग बार-बार दिखा रहा है प्रॉ-, प्रॉक्टर आपका, है ना। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे और टाइम टाइम पे हम लोग डिस्कस करते रहेंगे इसके बारे में, क्योंकि मेन प्रियोरिटी क्या है, पास होना ऑनलाइन में, क्योंकि आप लोगों को आदत नहीं है ऑनलाइन एग्ज़ाम की, मैक्सिमम बच्चों की, मैं सबकी बात नहीं करता, ठीक। तो अब हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। मैंने कहा ना सबसे आसान 25 का सेट इसलिए बनाता हूँ क्योंकि वहाँ पे 25 क्वेश्चन आपको एक घंटे में करने हैं। मैं 20 मिनट के अंदर 25 क्वेश्चन आपको करने की आदत डालूंगा। इवन मैं टेस्ट लूँगा तो टेस्ट में भी यही क्राइटेरिया रहेगा, 25 मिनट में आपको 25 क्वेश्चन करने रहेंगे, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, who is the father of Indian pharmacognosy. देखो दो चीज़ें हैं, एक तो फादर ऑफ Pharmacognosy की अगर हम बात करेंगे तो पूरे वर्ल्ड में जो फादर ऑफ Pharmacognosy हैं उनकी बात होगी। यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, इंडियन Pharmacognosy की बात की जा रही है। तो क्वेश्चन को हमेशा ध्यान से पढ़ना, पता लगा जल्दी में हो, प्रेशर में हो, बढ़ते चले गए फादर ऑफ Pharmacognosy और टिक कर दिया किसी और चीज़ को, बाद में पता चला, रियलाइज़ हुआ आपको कि वहाँ पे तो उसने क्वेश्चन क्या किया था, इंडियन फार्माको, Pharmacognosy की बात की जा रही है। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारे पास क्या है, अरिस्टोटल, डॉक्टर चंद्रकांत कोकाटे, शेर मुंग या नन। तो बच्चों जो हमारे इंडियन Pharmacognosy के फादर हैं वो बोले जाते हैं सी के कोकाटे। हम लोग बुक पढ़ते हैं ना इनकी, डॉक्टर सी के कोकाटे, तो डॉक्टर चंद्रकांत कोकाटे ये हमारे क्या फादर ऑफ इंडियन Pharmacognosy. अब हम उस बात कर लेते हैं फादर ऑफ Pharmacognosy की, कि भाई पूरे वर्ल्ड में फादर ऑफ Pharmacognosy किसको बोला जाता है, बात केवल इंडिया की नहीं है। तो who is the father of pharmacognosy, Schmidt, Hippocrates, Dioscorides या अरिस्टोटल। तो अगर हम फादर ऑफ Pharmacognosy की बात करें तो डायोस्कोराइड्स को हम बोलते हैं फादर ऑफ Pharmacognosy. ओके, नेक्स्ट है बॉटनिकल सोर्स ऑफ एलोए। देखो सारा का सारा सब्जेक्ट कवर करना है, ठीक है, तो इसलिए हम लोग जो है थोड़ा सेकेंड ईयर का पेपर ख़त्म हो जाए तो हम लोग इसको स्पीड अप करेंगे। जो एक दिन में एक वीडियो डाल रहा हूँ, एक दिन में दो दो तीन तीन वीडियो डालना शुरू करेंगे, ताकि जल्दी से जल्दी आपके सारे के सारे इजी है वाले और टफ वाले ऑनलाइन एग्ज़ाम सब कुछ एक साथ शुरू कर देंगे, जिससे कि थोड़ा सा स्पीड अप हो जाए, है ना। बॉटनिकल सोर्स ऑफ एलोए क्या होता है भाई? तो सैक्रेस बार्क या रियम या एलोए बारबाडेंसिस मिलर या ऑल ऑफ द एबव। तो सैक्रेस बार्क होता नहीं है, रियम भी नहीं होता है, तो बॉटनिकल सोर्स ऑफ एलोए क्या होता है? एलोए बारबाडेंसिस मिलर। देखो ध्यान रखना, जैसे बात की जाए बॉटनिकल सोर्स ऑफ एलोए की, ठीक, तो क्वेश्चन तो ऐसा ही रहता है, लेकिन ऑप्शन चेंज हो जाते हैं, जरूरी नहीं वहाँ पे यही ऑप्शन मिले, लेकिन एलोए बारबाडेंसिस मिलर आपको जरूर मिलेगा, ठीक है। तो यानी हमारा सी ऑप्शन सही है। अब सोर्स ऑफ रुबार्ब, वहाँ पे भी सिंपली बॉक्स बना रहता है, उस पर हमें टिक करना रहता है कि कौन सा सही कौन सा गलत। जैसे जैसे आप टिक करते जाओगे वैसे वैसे साइड में आपको ये देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी उसमें कि कौन सा हमने किया कौन सा हमने छोड़ दिया। साइड में एक से लेके पच्चीस तक के नंबर्स लिखे रहेंगे, जो आप अटेम्प्ट करते जाओगे वो आपका ग्रीन होता जाएगा, जो लेफ्ट रह जाएगा ग्रीन नहीं होगा, आपको उससे पता चल जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन आपका छूट गया है, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर बहुत अच्छी तरीके से बनाया गया है। तो सोर्स ऑफ रुबार्ब क्या होता है? ड्राइड राइजोम्स, लीफ, सीड या नन। तो सोर्स ऑफ रुबार्ब होता है ड्राइड राइजोम्स, ओके, यानी ए ऑप्शन सही है। Alkaloids are found in, alkaloids कहाँ फाउंड होते हैं, कहाँ से, मतलब सोर्स क्या है एल्कलॉइड्स का? एनिमल है, प्लांट है, मिनरल्स है या वेजिटेबल्स है। तो बच्चों जो एल्कलॉइड्स होता है बेसिकली जो मेन सोर्स होता है वो होता है हमारा प्लांट्स, है ना। फिर नेक्स्ट है pharmacological action of morphine. Pharmacological action morphine का कैसा होता है? हाइपरटेंसिव होता है, एंटीसेप्टिक होता है, एंटीगाउट होता है या नारकोटिक्स होता है। तो हमको पता है कि जो मॉर्फिन हमारी होती है वो क्या होती है? नारकोटिक ड्रग होती है। कैसी? नारकोटिक या साइकोट्रोपिक ड्रग होती है। तो मॉर्फिन जो हमारा क्या है, कैसा है, फार्माकोलॉजिकल एक्शन कैसा होगा? नारकोटिक्स की तरह, यानी सिक्स का डी ऑप्शन सही है।
एग्जाम्पल ऑफ कार्डियोटोनिक की बात करें अगर, तो कार्डियोटोनिक कौन सी भाई, एलोए, क्लो, डिजिटैलिस या नटमेग। तो मेनली अगर स्पेसिफिक बात करते हैं अप्रोप्रिएट की, तो कार्डियोटोनिक एक्टिविटी होती है हमारी किसकी, डिजिटैलिस परप्यूरिया, किसकी, डिजिटैलिस की। ओके, यानी सी ऑप्शन सही हमारा। अब कार्मिनेटिव ड्रग्स कौन सी होती हैं, सिलेबस उठा के देख लो, पहले आप अपना सिलेबस बहुत अच्छे से पढ़ लो, सिलेबस पढ़ लोगे बहुत सारे क्वेश्चन ऑटोमेटिकली ऐसे ही हो जाएंगे। कार्मिनेटिव ड्रग्स की बात करें अगर, तो क्लो, फेनल, नटमेग, ऑल, तो ये सारी की सारी क्या है हमारी, चाहे क्लो भी कार्मिनेटिव है, फेनल में भी कार्मिनेटिव ड्रग्स, कार्मिनेटिव प्रॉपर्टी होती है, नटमेग में भी होती है, यानी हमारा डी ऑप्शन सही है। ड्रैगन ड्रॉफ रिएजेंट, ठीक है, एल्कलॉइड के आइडेंटिफिकेशन के लिए ड्रैगन ड्रॉफ रिएजेंट यूज करते हैं, ठीक। तो क्या होता है भाई, किस से मिलकर बना होता है ये, potassium mercury iodide, potassium cadmium iodide, potassium bismuth iodide या पिक्रिक एसिड। तो जो ड्रैगन ड्रॉफ रिएजेंट होता है वो होता है पोटेशियम बिस्मथ आयोडाइड, यानी हमारा सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है डेडली नाइट शेड प्लांट किसे बोलते हैं? डेडली नाइट शेड प्लांट किसका सिनोनियम है? हायोसाइमस, धतूरा स्ट्रेमोनियम, नन या बेलाडोना। तो बात करते हैं अगर डेडली नाइट शेड प्लांट की, तो उसको बोलते हैं हम डी ऑप्शन से हमारा बेलाडोना। बेलाडोना को बोलते हैं deadly night shade plant. Okay, ajwain consist of dried ripe fruits of plant. भाई अजवाइन किस प्लांट से, किस प्लांट के राइप फ्रूट से बनता है, ठीक, या हमको क्या होता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो ऑप्शन हमारे पास क्या है, ट्रैकीस्पर्मम एमी, कैरम कर्वी, क्यूमिन या नन। देखो जितना इम्पोर्टेंट होता है ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना। पहली चीज़ तो जवाब आप तब तक नहीं दे सकते जब तक आप क्वेश्चन को समझ ना जाओ अच्छे से, तो क्वेश्चन को दो से तीन बार जरूर पढ़ना, ठीक। और Pharmacognosy में तो बहुत ध्यान से पढ़ना है भाई। Pharm मॉर्फोलॉजी की बात कर रहा है, माइक्रोस्कोपी की बात कर रहा है, कि केमिकल कंस्टिट्यूएंट की बात कर रहा है, कि बायोलॉजिकल सोर्स की बात कर रहा है, या स्पेसिफिक किस पार्ट से एक्सट्रैक्ट किया जाता है उसकी बात कर रहा है। ये चार पांच चीज़ें जाननी बहुत ज़रूरी हैं। ये जान पाओगे तभी आगे जो है आप उसके बाद फिर केयरफुली आप ऑप्शन पढ़ो। आपको अगर पढ़ा है आपने तो आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। तो हमारे पास ऑप्शन क्या है भाई, ट्रैकीस्पर्मम एमी, कैरम कर्वी और क्यूमिन। तो जो ट्रैकीस्पर्मम एमी होता है that is the biological source of ajwain, यानी ए ऑप्शन सही हमारा।
अब क्लो बिलोंग्स टू फैमिली, देखो फैमिली से क्वेश्चन बनेंगे और क्वेश्चन अगर फैमिली से बनते हैं तो क्वेश्चन थोड़े से टफ हो जाएंगे, या फिर टेबल बना के आप फैमिलीज आप रट लो कि मतलब जितनी आपके सिलेबस में दी हुई हैं ड्रग्स, तो अगर आप टेबल बना लोगे तो एक तरफ लिखो फैमिली, दूसरी तरफ उसके उस फैमिली में जितनी भी ड्रग्स आपके सिलेबस से रिलेटेड हैं वो सारी की सारी आप उसमें राइट कर लो। ओके, तो क्लो की जो फैमिली होती है क्या है, लॉरेसी, कैरियोफिलेसी, नन, मिर्टेसी। तो क्लो की जो फैमिली है दैट इज मिर्टेसी फैमिली। कौन सी? मिर्टेसी फैमिली, यानी डी ऑप्शन हमारा सही है। Drugs which does not belong to leaves class, तो इनमें से कौन सी ड्रग है जो लीफ से नहीं आती, नहीं एक्सट्रैक्ट की जाती है? सेन्ना की लीफ यूज़ होती हैं, यूकेलिप्टस की लीफ यूज़ होती हैं, टर्मरिक की लीफ यूज़ नहीं होती हैं ड्रग्स के लिए, है ना। यानी कि हमारा कौन सा ऑप्शन सही है? एक चीज़ ध्यान रखना कि कभी क्वेश्चन पूछता है उसमें एक्सेप्ट लगा देता है, जैसे यहाँ पे क्या है, नॉट बिलोंग्स, लीफ क्लास से बिलोंग्स नहीं करती है, मीन्स हमारा टर्मरिक यानी बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है हमारा chemical substance present in the plant can be identified by. अब देखो ध्यान से, अब अगर हम प्लांट आइडेंटिफिकेशन की बात करते हैं तो सारा का सारा सही हो सकता है भाई, मॉर्फोलॉजिकली भी करते हैं, केमिकल टेस्ट भी करते हैं, क्रोमेटोग्राफी भी कर सकते हैं ना, आइडेंटिफाई हो जाए। लेकिन स्पेसिफिकली बात की जा रही है केमिकल कंस्टिट्यूएंट की, उस प्लांट के अंदर कौन से chemical constituent, chemical substance present हैं, उनका आइडेंटिफिकेशन कैसे होगा। तो उसके लिए क्या है, केमिकल टेस्ट कर सकते हो, उससे आइडेंटिफाई हो जाएगा कि भाई ये एलिमेंट प्रेजेंट है कि नहीं, ये कंपाउंड प्रेजेंट है कि नहीं। या क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी में हम क्रोमेटोग्राम चेक कर लेते हैं ना, उसका जो भी केम-, केमिकल निकलता है उसको हम रन कराते हैं और क्रोमेटोग्राम चेक कर लेते हैं, उससे पता चल जाएगा उसकी पीक जितनी जाती है उससे आइडिया लग जाता है, उससे पता चल जाएगा कि कौन सा केमिकल कंस्टिट्यूएंट इसमें प्रेजेंट है, यानी बी और सी ऑप्शन, यानी ए हमारा सही है। Okay, reserpine are isolated from Rauwolfia, reserpine are isolated from Rauwolfia, कहाँ से भाई राउल्फिया के कहाँ से रिजर्पिन का एक्सट्रैक्शन होता है, किस पार्ट से होता है? राइजोम से होता है, लीफ से होता है, स्टेम से होता है या रूट से होता है। तो जो रिजर्पिन होता है वो राउल्फिया के रूट से क्या होता है, एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ठीक है। अब vincristine vinblastine having property, विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन के अंदर कौन सी प्रॉपर्टी होती है? ऑप्शन क्या है? Anti emetic, anti malarial, anti cancer या एंटी अल्सर। तो सिंपल सा है कि विनक्रिस्टिन और विनब्लास्टिन ये हमारी इसके अंदर एंटी कैंसर प्रॉपर्टी होती है। एंटी कैंसर की जो ड्रग्स होती हैं वो सिंथेसाइज की जाती हैं, एक्सट्रैक्ट की जाती हैं विनक्रिस्टिन और विनब्लास्टिन से। ओके, जो कि बहुत यूजफुल है आज की डेट में भी। ठीक, यानी हमारा सी ऑप्शन सही होगा। Alkaloids are type of substance. Alkaloid किस तरह के सब्सटेंस होते हैं? बेसिक नाइट्रोजनस होते हैं, एंटीडोट होते हैं, एसिडिक होते हैं, केमिकल होते हैं। तो बेसिकली एल्कलॉइड्स क्या है? नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड होते हैं, यानी बेसिकली ये नाइट्रोजनस बेस होते हैं एल्कलॉइड्स, यानी ए ऑप्शन हमारा सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? Chemical test use to identification of alkaloid. Chemical test, देखो मैंने क्या कहा कि इंफॉर्मेटिव भी होगा वीडियो और नॉलेजेबल भी होगा। मीन्स हमारा मेन कॉन्सेप्ट क्या है कि आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन MCQ प्रोवाइड कराए जाएं। ठीक, MCQ प्रोवाइड कराए जाएं, ठीक है, साथ साथ में एक्स्ट्रा एडिशनल नॉलेज भी प्रोवाइड कराया जाए। यहाँ पे क्या है, मेयर्स रिएजेंट की बात करें, चाहे ड्रैगन टेस्ट की बात करें, चाहे वैगनर टेस्ट की बात करें, ये तीनों टेस्ट किस में यूज होते हैं? आइडेंटिफिकेशन ऑफ एल्कलॉइड में। ठीक, तो ये ऑल ऑफ the above तीनों टेस्ट के नाम याद कर लेना। तीनों डिफरेंट डिफरेंट कहीं पूछ लिए जाते हैं, कहीं मेयर्स रिएजेंट पूछ लिया जाए या वैगनर रिएजेंट पूछ लिया जाए, ड्रैगन ड्रॉफ, कहीं देखो तो समझ जाओ ये आइडेंटिफिकेशन ऑफ एल्कलॉइड की बात कर रहे हैं। ठीक है, यानी ऑल ऑफ द अबव, यानी डी ऑप्शन हमारा सही होगा। अब lignified trichomes is characteristic of, lignified trichomes की बात की जा रहा है, ये किसकी कैरेक्टरिस्टिक है? सिनकोना, दतूरा या नक्स वोमिका। तो जो लिग्निफाइड ट्राइकोम्स हैं ये तीनों के होते हैं हमारे। ठीक है, यानी डी ऑप्शन हमारा सही होगा। Example of pseudo alkaloid is, pseudo alkaloid का एग्जाम्पल कौन सा होता है? एरेकोलिन, हाइग्रिन, नन या कैफीन। तो स्यूडो एल्कलॉइड का बढ़िया सा एग्जाम्पल हमारा क्या है? कैफीन। वैसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं स्यूडो एल्कलॉइड के, लेकिन यहाँ पे इन ऑप्शंस में हमारा डी ऑप्शन यानी caffeine is the correct answer. Tannin give which colour with iron compound. Tannin क्या है, आयरन कंपाउंड के साथ कौन सा कलर देता है? Pale yellow, light pink, orange, blue black. तो बच्चों सही ऑप्शन हमारा ब्लू ब्लैक। कभी कभी ये ग्रीन कलर भी देता है। कौन सा? ग्रीन कलर भी देता है। ठीक है, ये सब डिपेंड करता है कि कितना जो है फेरस से फेरिक में कितना कन्वर्ट हो रहा है, कितना फेरिक ऑक्साइड बन रहा है। ठीक है, उस पर डिपेंड करता है कि उसका एग्जैक्टली कलर कौन सा आएगा। ठीक, तो यानी डी ऑप्शन सही हमारा। अब Mayer's reagent use to detect starch, glycoside, alkaloid, resin. देखो इसके पहले जब हमने एल्कोलॉइड से रिलेटेड टेस्ट के बारे में बात की थी, तो वहाँ पे हमने वैगनर टेस्ट है, मेयर्स टेस्ट, डेगनडॉर्फ टेस्ट, सारे टेस्ट देख लिए थे। किसके लिए थे वो? एल्कोलॉइड के। तो यहाँ पे उसमें से कौन सा टेस्ट है? मेयर्स रिएजेंट, ठीक, Mayer's reagent use to detect alkaloids, okay, यानी सी ऑप्शन सही। इसीलिए कहता हूँ कि ऑप्शंस को ध्यान में अपने दिमाग में बिठा लो कि ये ऑप्शन थे, वो ऑप्शन किसी भी तरह से क्वेश्चन घुमाया जाए। मैं ये नहीं कहता कि एग्जैक्टली यही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन ये जरूर कहूँगा कि क्वेश्चन इन्हीं में से आएंगे, क्योंकि अभी तक का एक्सपीरियंस मेरा बहुत अच्छा रहा है। बहुत सारे लोगों को तो डाउट ये होता है कि मेरा चैनल उठा लिया गया है, उसी से क्वेश्चन बना दिए गए हैं, बस थोड़ा सा उसकी टर्मिनोलॉजी चेंज कर दी गई है, ठीक है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। Drug is used as the anti malarial. अब एंटी मलेरियल ड्रग में ये इनमें से कौन सा प्लांट है? अश्वगंधा, तुलसी, आर्टेमिसिया, जिनसेंग। देखो ये जितने हैं सबके सब इम्यूनिटी तो भी स्ट्रॉन्ग करते हैं, लेकिन अगर हम बेसिकली हम बात करें एंटी मलेरियल ड्रग की, तो उसमें आर्टिमिसिया या आर्टिमिसिनिन जो होते हैं वो कैसे होते हैं, उनकी प्रॉपर्टी क्या होती है? एंटी मलेरियल, यानी सी ऑप्शन सही है हमारा, ठीक। Thorn apple is also known as, thorn thorn apple किसे बोलते हैं भाई? बेलाडोना, सिनकोना, एसाफोइडिटा या धतूरा। तो थॉर्न यानी कांटे निकले होते हैं, apple is known as, apple की तरह का तो कौन होता है भाई? कांटे किसमें निकले होते हैं? बेलाडोना में होते हैं, सिनकोना में होता है, एसाफोइडिटा में होते हैं या धतूरा में होते हैं। तो बच्चों जो धतूरा होता है वो आप कभी भी ध्यान से देखो, उसमें क्या बड़े बड़े कांटे निकले रहते हैं और गोल गोल सा रहता है बॉल के जैसे, उसमें जैसे कांटे लगा दिए जाए तो उसको क्या बोलते हैं हम? थॉर्न एप्पल, ठीक है, उसका दूसरा नाम है। क्वेश्चन लास्ट क्या है? Government opium factory is situated in. देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन बहुत आए हैं सेकेंड ईयर में, ठीक है, तो इसीलिए मैंने प्लॉट किया है ऐसा क्वेश्चन। तो गवर्नमेंट ओपियम फैक्ट्री कहाँ कहाँ सिचुएटेड है भाई? गाजीपुर में है, ग्वालियर में है, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? न्यू दिल्ली में है, यानी नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। यानी गवर्नमेंट ओपियम फैक्ट्री इनमें से सभी जगह है, यानी हमारा डी ऑप्शन सही है, ठीक है। तो 25 क्वेश्चन आपके पूरे हो गए। ध्यान से आप इनको पढ़िए, बार बार पढ़िए, क्योंकि क्या है जब क्वेश्चन ज़्यादा हो जाएंगे तो आपको याद करने में दिक्कत होगी, इसलिए जब से जब तक धीरे धीरे चल रहा है आप तीन तीन चार चार बार वीडियो देखते रहे, ताकि जब अगला वीडियो आए तो पिछला देखने की जरूरत ना पड़े, आपको अच्छे से याद हो जाए। ओके बच्चों, बाय।